देरा परमुख गुर्मीत राम रहीन के सबसे बड़ी राज़तार और मुहु बोली बेची हनिप्रीत जमानत पर जेल से बाहर है दो साल बाद जेल की सडाकों से बाहर आई हनिप्रीत राम रहीन से मिलने के लिए अपतरस रही है और शायद इसलिए हनिप्रीत ने अब हरियाना के ग्रही मंत्री अनिल विज के सामने गुहार लगाई है हनिप्रीत के वकील अंबाला पहुँचे और ग्रही मंत्री से गुहार लगाई कि हनिप्रीत को सुनारिया जेल में बंद गुरुमरीत रामरहीन से मिलने की इजाज़त दी जाए अनिलवीच से मिलने पहुचे हनिपरीच के वकील ने कहा कि एक बेची को बाप से मिलने दिया जाने की इजाज़त मांगने के लिए वह अनिलवीच के पास पहुचे है हनिपरीत के वकील ने बताया कि हनिपरीत जेल के बहार आने के बाद से ही जेरा परमुख से मुलाकात की कोशिश में जूटी है जेरा परमुख गुर्मीत राम रहीन से जेल में उनका परिवार लगातार मुलाकात कर रहा है बावजूत इसके हनिपरीत के वकील यह दावा कर रहे हैं कि गुरमीत राम रहीन को जो आदेश हनिपरीत को देने हैं उसके लिए इन दोनों की जेल में मुलाकात बेहत जरूरी है इतना ही नहीं जेरा परमुक की जमानत के मुद्दे को लेकर भी हनिप्रीत के वकील ने कहा कि कौन लोग इसमें अर्चन पैदा कर रहे हैं इसकी जानकारी भी जेरा परमुक सिर्फ और सिर्फ हनिप्रीत को ही देंगे जेल से जमानत पर रिया होने के बाद ही हनिपीड देरा परमुख से मिलने के परियासों में जूटी है जिसके चलते सिर्सा पुलिस भी दोनों की मुलाकात पर आपत्ती जाहिर कर चूटी है ऐसे में हनिप्रीत के वकीलों की बातों पर गोर किया जाए तो यह भी अपने आप में बड़ा सवाल खड़ा कर रहे हैं कि आखिर ऐसे क्या संदेश है जो गुर्मीत रामरहीम अपने परिवार को नहीं बल्कि सिर्फ और सिर्फ हनिप्रीत को ही देना चाहते हैं हनिप्रीत को बेल हुए इतने दिन हो गए हैं और वो लगातार इस प्रयास में हैं कि उनके डेरा चीफ संद गुर्मीत रामरहीम जी से उनकी मुलाकात हो जाए जेल भी प्रशाशन करा लेकिन सिर्फा पुलिस प्रशाशन नहीं करा इसी तारतम में हम लोगों को एक प्रत्रिंद मंदल यहां मिला मानिये ग्रहमंत्री जी को वोल्ड-class catering, centrally air-conditioned, lush green lawns, state-of-the-art lightning, a perfect venue for wedding, launching and parties, Raj Gharana and Jyoti Garden, a JBD Banquets Enterprise